पूने के मैदान पर भारश श्रिलंका के बीच आखरी मुकावला खेला जा रहा है आपने देखा होगा कि पिछले मैच में केल राहूल और शिकर्धवन ने बल्ले से अपना खूब दम दिखाये था और इस बार भी केल राहूल और शिकरधवर धमाकेदार बल्लेबाजी कर रहे हैं वैसे तो रोहिश शर्मा हर पारी में अपने छक्कों के लिए जाने जाते हैं लेकिन इस बार केल राहूल ने भी ऐसा छक्का मारा कि सब देखते रहे गए चोथे ओवर की पांच वी गेन गेन बाजी पर थे DMD सिल्वा सामने स्ट्राइक पर थे केल राहूल जैसे ही सिल्वा ने गेन डाली केल राहूल ने घुटने टेक का फाइन लेग पर शानदार छक्का जड़ दिया और ये छक्का इतना शानदार था कि आप स्टेडियम में बैठे विराट कोली को भी देख सकते हैं वो किस तरह खुशी से उचल पड़े और तालिया बजाने लगे और इस तरह से केल राहूल ले अपनी पारी का और मैच का सबसे पहला छक्का जड़ दिया यानि कि ये कहा जा सकता है कि ये दोनों बल्लेबाज आतिशी पारी खेल रहे हैं बाकी देखना होगा कि मैच में आगे क्या कुछ होगा क्योंकि जिस तरह है कि बल्लेबाज ये दोनों बल्लेबाज कर रहे हैं उसे देखकर तो यही लगता है कि शिरलंका के सामने एक विशाल स्कोर जरूर खड़ा करेंगे इस वीडियो पर आप भी अपनी रह रखिए साथ ही आपके अपने चैनल हेडलाइन स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब कीजी